नमस्कार किसान साथियों, हर साल फसल कटाई के समय लेबर की समस्या होने की वजह से किसान भाइयों को अपनी फसल मशीनों से कटवानी पड़ती है। इसी वजह से मशीनों की डिमांड भी बहुत ज़्यादा हुई है। पहले बड़ी-बड़ी मशीनें फसल कटाई में इस्तेमाल की जाती थी, जो 10 से लेके 12 फीट तक का जिनका आगे रीपर मशीन जो उसको काटने के साथ-साथ हार्वेस्ट भी करती थी, उनकी कीमत 30 से 35 लाख रुपए से स्टार्ट होती थी। उसके बाद जो मध्यम साइज की जो मशीनें हैं वो आई, जो 7 से 8 फीट तक का जो रिपर मशीन उसके साथ में हार्वेस्ट करती हैं, उनकी कीमत 15 से 20 लाख रही। उसके बाद में जो छोटे किसान हैं, जो ना तो 15 से 20 लाख का बजट संभाल सकते हैं, ना 35 से 40 लाख का, तो उन किसानों के लिए और जो mini harvester हैं उनके ऊपर जो रिसर्च हुई और कई कंपनियां जैसे कुबोता है, किर्लोस्कर है, जॉन डियर है, ये अपने mini harvester लेके आई। तो जो रिसेंटली जो एक mini harvester तैयार किया गया है वो किया गया है किर्लोस्कर के द्वारा और उसको रिसेंट ही कई किसान मेलों के अंदर उसको प्रदर्शित किया गया है। तो आज हम उसी हार्वेस्टर के ऊपर बात करने वाले हैं कि क्या है उस हार्वेस्टर की खूबियां और लगभग किस कीमत में वो लॉन्च होने वाला है। तो किसान साथियों, ये है किर्लोस्कर कंपनी का mini harvester, जो कंबाइन मशीन का बिल्कुल छोटा रूप है। इसके अंदर वो सारे फंक्शन फीचर दिए गए हैं जो एक बड़ी कंबाइन मशीन के अंदर होते हैं। फ्रंट में ये इसका रिपर मशीन का सिस्टम है। अगर आप इसका टायर सिस्टम देखें तो वो भी डबल पेयर में दिया गया है। डबल पेयर में टायर देने का फ़ायदा है कि टायर गीली मिट्टी के अंदर आपको धंसने की समस्या नहीं आएगी। सिंगल टायर में वजन की वजह से जो है गीली मिट्टी के अंदर धंस जाता है और वो अच्छे से कटाई जो रिपिंग है नहीं कर पाता। साथ के साथ इसका इनपुट है वो भी ड्रम से होते हुए, जो सामने आपको होल दिख रहा है वहाँ से अंदर इसके अंदर चढ़ता है और चेन से होता हुआ हार्वेस्टर में अंदर जाके उसकी प्रोसेसिंग होती है। अगर हम इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करें, काफ़ी अच्छी है। सीट दिया गया है बैठने के लिए, कंफर्टेबल है और मोड़ने का इसका जो है Zero turning radius है। दोनों साइड ये क्लच दिए गए हैं, बीच में इसका गियरिंग सिस्टम और कंट्रोल हाइड्रोलिक के साथ में। और यहाँ पे इसका जो है एडजस्टेबल सीट दिया गया है जिसको आप हाइट के अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे इसकी जो हार्वेस्ट होती है आपकी ज्वार बाजरा जो भी फसल है उसके आप बैग यहाँ पे लगा के फिल कर सकते हैं। इसके साथ ही जैसी कंबाइन मशीन होती है वैसे ही इसमें आप फसल के अनुसार जो भी आपकी फसल है उसको यहाँ पे जो बीच में इसका thresher है वहाँ पे आप जाली चेंज करके अपनी फसल के अनुसार इस मशीन को एडजस्ट कर सकते हैं। चाहे वो आपका बाजरा है, ज्वार है या गेहूं है, यहाँ से इसका जो है कचरा निकल के बाहर आता है और यहाँ से ब्लोअर जो है आपके गेहूं या बाजरा है उसको प्रोसेस करके और साफ सुथरा बना देता है। और इसके साथ में यहाँ बेल्ट है बेल्ट के साथ में आपका जो फसल है वो इसके थ्रू बैग में पैक होती रहती है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साथ में साफ़ सुथरा होके आपकी फसल यहाँ पे बैग में पैक होती है, क्योंकि यहाँ पे भी इसके डबल ब्लोअर लगाए गए हैं। तो ओवरऑल अगर आप देखें तो ये मशीन काफ़ी बेहतर है, बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, इंजन की प्रॉपर प्रोटेक्शन है, दोनों तरफ क्लच हैं जो इसके टर्न radius को जो मैं पहले बताया zero turning radius देते हैं। साथ में ही ऊपर इसका ब्रेकिंग सिस्टम है, गियरिंग सिस्टम भी आपका सीट के साथ में बैठ के आप पूरा कंट्रोल कर सकते हैं। ओवरऑल ये मशीन 15 HP power के साथ में डबल टायर सिस्टम, इसके दोनों मतलब चार टायर लगते हैं और बैक साइड में एक सिंगल टायर जो सीट के नीचे होता है। अगर इंजन की बात करें तो इसमें 15 HP का डीजल इंजन लगा हुआ है जो प्रति घंटा डेढ़ से दो लीटर की जो तेल की खपत करता है। प्रति एकड़ दो से ढाई घंटे में ये मशीन हार्वेस्ट कर देती है और लगभग लगभग चार से साढ़े चार लीटर के लगभग इसमें ऑयल कंजम्पशन होता है एक एकड़ की हार्वेस्टिंग का। कीमत की बात करें तो कहीं पे भी इसकी कीमत डिस्क्लोज नहीं की गई है और ना ही सारे स्पेसिफिकेशन इसमें कहीं पे हमें देखने को मिले। तो इसकी जो अनुमानित जो कीमत है वो पाँच से छः लाख के बीच में बताई जा रही है। इसके जो कहीं पे हमने यूट्यूब पे जहाँ पे भी इसके जो हार्वेस्टिंग करते हुए के वीडियो मिले हैं वो भी हमने ये क्लिप लगाया है। इसमें आप देख पा रहे होगे काफ़ी आसानी से ये हार्वेस्ट करती हुई चल रही है और साथ ही साथ जो है बैग की रिफिलिंग, मतलब जो इसमें हार्वेस्ट होके जो निकलता है उसकी साथ के साथ बैग के अंदर फीलिंग हो रही है। तो इससे आपको एक समस्या ये है कि आपको बार-बार बैग बदलने पड़ेंगे। जैसे कि बड़ी हार्वेस्टर मशीन में एक बार में वो स्टोर कर लेता है और जब आपके ट्रॉली वगैरह होती है वहाँ पे रोक के उसको उसमें उड़ेल दिया जाता है, डाल दिया जाता है। वो इसमें स्टोरेज की थोड़ी सी समस्या है, इसलिए दो आदमियों की ज़रूरत पड़ती है। एक आदमी इसको चलाने ऑपरेट करने के लिए और दूसरा जो बैग रिफिल होता है उसको उतार के दूसरा उसमें पैक करने के लिए। तो इसकी सारी खूबियों को देखते हुए कीमत के साथ अगर इसको देखा जाए तो ये किसानों के लिए फ़ायदे का सौदा हो सकता है। तो ये थी पूरी जानकारी किर्लोस्कर का जो mini harvester लॉन्च हुआ है उसके बारे में। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक शेयर करें ताकि सही जानकारी सभी किसान भाइयों तक पहुंच सके। तो आज का वीडियो ही समाप्त करते हैं। अगले वीडियो तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।